आज मैंने बनाया है बहुत ही मज़ेदार सा chicken changezi. तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, सबसे पहले हम करेंगे chicken को मैरिनेट। तो यहाँ पे लिया है मैंने आधा कप दही और वेट में देखेंगे तो ये 120 ग्राम्स दही है। इसमें डाल दिया वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और साथ में चला जाएगा इसमें वन टीस्पून नमक और इसमें हम डाल देंगे वन टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इसमें जाएगा एक पूरे नींबू का रस। तो इसको जो है इसके बीज रोकते हुए पूरे नींबू का रस इसमें हम डाल देंगे। तो ये तकरीबन दो टीस्पून नींबू का रस बनेगा। तो बस इतना ही चीज़ें चाहिए हमें मैरिनेशन के लिए। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को दही के साथ और एक बार इसका नमक चख लेंगे। अगर आपको कुछ कम लगता है तो आप इसमें बढ़ा लीजिए, मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे ये chicken. यहाँ पे मैंने 900 ग्राम्स chicken लिया है और इसको अच्छे से वॉश करके इसका सारा पानी मैंने ड्रेन कर दिया है। इसको जो है दही में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Chicken को मैं यहाँ पे एक घंटे के लिए मैरिनेट कर रही हूँ। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप इसे ज़्यादा देर के लिए दो घंटे के लिए मैरिनेट कर लें और ओवर टाइम तो बेस्ट होता है। तो ये दो घंटे हो चुके हैं। तो हमने थोड़े से तेल के अंदर chicken को जो है फ्राई करना है। इस पर हल्का सा गोल्डन सा कलर आ जाए तब तक हमने इसको फ्राई कर लेना है। तो सारे पीसेस को जो है मैं पैन में एडजस्ट कर दूँगी और इसको जो है तीन से चार मिनट बाद इसको पलटती रहेंगे तो ये जो है इस पर खूबसूरत सा कलर आ जाएगा। तो इस प्रोसेस में कम से कम आपको जो है आठ से दस मिनट लग जाएंगे chicken पे मीडियम फ्लेम पे अच्छा कलर आने के लिए। तो ये chicken पे अच्छा सा कलर आ चुका है। अब हमने chicken जो है एक प्लेट पे निकाल के इसको साइड में रख देना है और इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे इसकी ग्रेवी की प्रिपरेशन करना। एक कढ़ाई ले ली है मैंने, इसमें डाल दिया है मैंने एक से दो टेबलस्पून तेल और इसके अंदर हम डाल देंगे प्याज। तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, इनको रफली स्लाइस कर लिया है मैंने ऐसी मोटा मोटा और इसको जो है हम थोड़ा सा सौते कर लेंगे तेल के अंदर ही, हल्का सा गुलाबी सी हो जाए और ये जो है थोड़ी खुल जाए तब तक हम इनको जो है मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। तो प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई तो इसमें मैंने काजू डाल दिए। ये मैंने पंद्रह काजू लिए थे मैंने, वो इसमें डाल दिए हैं और इसको हम प्याज के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे हमने प्याज और काजू को एक साथ फ्राई कर लेना जब तक इनका कलर चेंज ना हो जाए। और जब थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाएगा तो हमने इसको जो है प्लेट में निकाल लेंगे हम और जब ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे तो इसका जो है हम बारीक सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम इसमें थोड़ा सा तेल और डालेंगे। तो यहाँ पे मैं थ्री टेबल स्पून इसमें तेल और डाल रही हूँ और इसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट थोड़ा सा और, और उसको जो है अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे ऑयल में जब तक इस पर हल्का सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता। तो लहसुन अदरक भी भुन चुका है तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ टोमेटो पेस्ट। ये बाज़ार वाला रेडीमेड टोमेटो पेस्ट है और इसमें जो है हम चार से पाँच टेबल स्पून भर के अच्छे से जो है इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे और इसको जो है हम मीडियम फ्लेम पे लहसुन अदरक के साथ इसको अच्छे से हम भून लेंगे एक से दो मिनट। तो देखिए टमाटर अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डाल दिया मैंने प्याज का और काजू का जो पेस्ट बना के रखा था वो इसमें मैंने शामिल कर दिया है। और अब हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम टू लो और हमने मसाले को अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है प्याज और टमाटर को और इसको हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको अच्छे से भूनना है। इस प्रोसेस में जो है कम से कम दस मिनट लग जाएंगे और जो छींटें उड़ती हैं तो थोड़ा सा आप इसको ढक के भी इसको आप भून सकते हैं।
तो मसाला भुनते हुए पाँच से सात मिनट हो गए तो मैंने इसमें अब डाल दिया वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। और साथ में हम डालेंगे धनिया पाउडर तो यहाँ पे मैंने डाला है थ्री टीस्पून धनिया पाउडर। और साथ में इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर। बस इतने ही इसमें मसाले जाने हैं और मज़ीद इसमें कोई मसाला नहीं जाना है ड्राई स्पाइसेस। तो इसको भी हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। याद रहे कि फ्लेम हमारी मुस्तकिल लो पे रहनी है और ये अच्छे से भुन जाएगा। तो देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून नमक डाला है। नमक हमने थोड़ा मैरिनेशन में भी डाला था तो इस पॉइंट पे हम नमक थोड़ा हाथ रोक के डालेंगे। आखिर में अगर कम लगेगा तो हम एडजस्ट कर लेंगे उसको। तो ग्रेवी ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है तो इसके अंदर हम डाल देंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने आधा कप दूध लिया है, रूम टेम्परेचर पे हमने दूध लेना है और इसको जो है ग्रेवी में डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे ग्रेवी पतली भी हो जाएगी, आप चाहें तो पानी भी यूज़ कर लें, मगर दूध डालने से ग्रेवी काफ़ी रिच और बहुत टेस्टी बनेगी। तो मज़ेदार सी ग्रेवी तैयार है तो इसमें chicken के पीसेस डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखे थे। सारे पीसेस को जो है हम एडजस्ट कर देंगे और इसको जो है हम अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी ग्रेवी जो है chicken के पीसेस पे कोट हो जाए। और सब कुछ मिक्स करने के बाद ही मुझे थोड़ी सी देखिए गाढ़ी लग रही है तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ इसको थोड़ा पतला करने के लिए और ताकि जो है chicken भी अच्छे से गल जाए। ग्रेवी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने जो है इसको स्लो फ्लेम पे 10 से 12 मिनट और मज़ीद कुक करना है। थोड़ा सा chicken तो फ्राई करते हुए गल गया था और थोड़ा सा अब गल जाएगा। और बीच बीच में हम चम्मच चलाते रहेंगे, मुस्तकिल इसको नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ग्रेवी में काजू है तो वो नीचे से जल्दी लग जाता है। तो चम्मच ज़रूर बीच में चला लीजिएगा ताकि ग्रेवी जो है जले नहीं, वरना उसकी स्मेल आ जाएगी। तो जी बारह मिनट हो गए थे chicken को पकते हुए और ये कम्प्लीटली डन हो चुका है और मैंने बीच में एक दो बार चम्मच इसमें चलाया भी था तो ये कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। तो इसमें अब हम डाल देंगे क्रीम। तो ये मैंने फोर टेबल स्पून क्रीम ली थी, उसको मैंने थोड़ा पतला कर लिया ताकि ग्रेवी में आसानी से मिक्स हो जाए। और इसके अंदर बाद हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आ जाएगा। और चाट मसाला डालने के बाद इसमें हम डालेंगे कसूरी मेथी, जो भी हर रेस्टोरेंट स्टाइल डिश में जो कसूरी मेथी ज़रूरी जाती है। तो इसमें मैंने इसको हाथों के बीच में क्रश करके कसूरी मेथी इसमें डाल दी है। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी के साथ और बस मज़ीद इसको एक मिनट और हम कुक करेंगे क्रीम के साथ। उसके बाद इसकी हम गैस बंद करके इसको ढक के रख देंगे ताकि इसके सारे फ्लेवर सेटल हो जाएं। फिर मैं इसको डिश आउट करूँगी। तो ये देखिए कितना टेम्पटिंग और ख़ूबसूरत हमारा chicken changezi बन के तैयार हुआ है। इसको आप गार्निश कर दीजिए हरे धनिए के साथ। चाहें तो आप इस पर थोड़ी सी क्रीम की ड्रिजल भी किस बात की है, झटपट से तैयार तैयार करते हैं ये हम निज़ामी दम का मुर्ग।
तो चलें देर कर सकते हैं।
तो पहले थोड़ी सी प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं तकरीबन बीस काजू और साथ में मैंने लिए हैं बीस बादाम। इन दोनों का मैंने वॉश कर लिया है। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे फोर टेबल स्पून, आधे कप से थोड़ा सा कम ये डेसिकेटेड कोकोनट है, नारियल का बुरादा। और इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल के इसका एक दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। तो जैसे जैसे दूध की ज़रूरत पड़ेगी फिर मैं आपको बता दूंगी कि मैंने टोटल इसमें कितना दूध डाला है। तो इसको मैं बारीक इसका पेस्ट बना लेती हूँ। तो ये देखिए ये पेस्ट बन के तैयार है और इसमें तकरीबन जो है मैंने थ्री फोर्थ कप इसमें दूध डाला है और ये पेस्ट बन के तैयार हो गया है। पेस्ट को साइड में रख देते हैं और हमें चाहिए होगी इसके लिए तली हुई प्याज। तो यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, इनको बारीक स्लाइस करके इनको फ्राई कर लिया है। तो ये दोनों प्रिपरेशन हो गई हैं। तो चलिए अब chicken को मैरिनेट कर लेते हैं।
तो जिस बर्तन में हमने chicken बनाना है तो उसी में मैरिनेट करेंगे हम chicken. तो इसके अंदर मैंने डाल दिया है आधा कप गाढ़ा दही और दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे, इसकी सारी गांठें ख़त्म हो जाएँ। और देखिए दही अच्छे से फिट चुका है। तो इसके अंदर हम डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो ये मैंने फ्रेशली लहसुन अदरक को ग्रेट किया है और ये तकरीबन ढाई टेबल स्पून लहसुन अदरक है और टीस्पून देखेंगे तो ये चार टीस्पून के करीब लहसुन अदरक है। ये इसमें डाल देंगे। इसका इसके अंदर हम डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च का पेस्ट डाल दिया है। तीन से चार हरी मिर्च आप बारीक काट के डाल सकते हैं, लेकिन बच्चों के मुँह में आती हैं तो इसलिए मैंने इसका पेस्ट डाला है। और इसके बाद जो हमने प्याज तल के रखी थी इसको हाथों से अच्छे से जो है क्रश करके और इसको हम दही में साथ में डाल देंगे और इन सब सारी चीज़ों को एक बार हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं पहले। तो चलिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई। तब इसमें डाल देंगे नींबू का रस। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का नींबू लिया है और इसको मैंने अच्छे से निचोड़ के इसका एक पूरे नींबू का रस डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से स्पाइसेस। तो इसमें डाल दिया है थ्री फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और दो टीस्पून मैंने इसमें भर के डाल दिया है धनिया पाउडर। साथ ही साथ इसमें जाएगा और दो टीस्पून ही ज़ीरा पाउडर, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। और इसमें अब हम डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। तो यहाँ पे मैंने एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। साथ में इसमें डाल रही हूँ मैं लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच मिर्च डाली, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं इसमें डालूँगी डेढ़ से दो चम्मच ही मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया, इससे कलर और ख़ूबसूरत बहुत आएगा। ये डाल रही हूँ मैं वन टीस्पून शाही ज़ीरा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप आधा टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा डाल सकते हैं। थोड़ी सी इसमें मैंने डाल दी है लौंग और थोड़ी सी हरी इलायचियाँ। अब डालेंगे इसके अंदर पुदीना। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया तकरीबन एक मुट्ठी जो है पुदीना, रफली चॉप कर लिया है इसको, बहुत बारीक करने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही इसमें हम डाल देंगे एक मुट्ठी जो है तकरीबन हरा धनिया। इन सब चीज़ों को डालने के बाद अब जो है हमने जो काजू बादाम का और नारियल का जो पेस्ट बना के रखा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। अब मैंने इसमें डाल दिया है थ्री फोर्थ कप के करीब तेल। जिस तेल में मैंने प्याज तली थी वही वाला मैंने इसमें तेल ऐड किया है। और साथ में मैंने इसमें डाल दिया है दो टेबलस्पून देसी घी खुशबू के लिए और फ्लेवर के लिए। अगर आप dawat वगैरह के लिए बना रहे हैं तो ये आप पूरा जो है देसी घी में ही बना सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनता है। अब इन सब चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें जो हैं एक जान हो जानी चाहिए। और जब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर अब हम डाल देंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। या मैं यहाँ पे डेढ़ से दो चम्मच करीब डाल रही हूँ। और chicken डालने से पहले हम एक बार नमक को चख भी लेंगे। तो नमक मैंने चख लिया है, नमक बिल्कुल ठीक है। तो इसके अंदर अब मैं डाल रही हूँ chicken. ये मैंने एक किलो करीब chicken लिया था, ये मैंने इसमें डाल दिया है। और chicken को जो है अब मसाले में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, एक ज़रूरी बात, हो सके तो आप पतीली इतनी बड़ी लीजिएगा कि आपका सारा chicken जो है ना इसके तले पे सेट हो जाए, एक के ऊपर एक पीस ओवरलैप ना हो, क्योंकि हमने इसको दम में पकाना है। अगर एक के ऊपर एक पीसेस होंगे तो थोड़े अनइवन कुक हो सकते हैं। तो जितनी बड़ी पतीली होगी उतना बेहतर रहेगा। तो ये मसाला जो है अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको जो है ढक देंगे और इसको मैं दो घंटे के लिए मैरिनेट कर रही हूँ। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप इसको ओवरनाइट फ्रिज में रख के ही मैरिनेट कर सकते हैं।
तो दो घंटे हो चुके हैं, chicken अच्छे से मैरिनेट हो चुका है और ये जो तेल ऊपर आया है इसको हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि ऑयल वापस जो है पतीली के तले पे आ जाए। और ये अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके बाद मैं जो ये एक एल्युमिनियम की फॉइल ली है मैंने और इसको जो है मैं इसके ऊपर कवर कर रही हूँ। इससे जो है ना अंदर तक स्टीम बनी रहेगी, पतीली के बाहर नहीं निकलेगी। तो ये अच्छे से एल्युमिनियम की फॉइल मैंने लगा दी है, इसके ऊपर ढक्कन रखेंगे और चलते हैं इसको कुक करने की तरफ। गैस पे रख दिया है मैंने एक पुराना पैन, इसके ऊपर जो है हमने पतीली रखनी है। पतीली को हमने डायरेक्ट आंच पे नहीं पकाना है। अगर आपके पास कोई पुराना पैन नहीं है तो आप कोशिश करके अपनी पतीली मोटे तले की लीजिएगा। अब हमने पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसको इस तरह से कुक करना है। उसके बाद हमने इसकी फ्लेम को कर देना है लो, और लो फ्लेम पे हमने chicken को अनटच्ड थर्टी मिनट्स तक, थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स तक हमने ऐसे ही कुक करना है। तो थर्टी मिनट्स बाद मैंने गैस बंद कर दी थी, लेकिन लिड हटाई मैंने उसके पाँच मिनट बाद, ताकि इसकी सारी भाप जो है ना अंदर अच्छे से सेटल हो जाए, सारी खुशबुएँ इसके अंदर chicken में एब्जॉर्ब हो जाएँ। और ये देखिए हमारा बेहतरीन सा निज़ामी दम का मुर्ग बन के तैयार है। और इसकी ग्रेवी जो है ये देखिए आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल भी पतीली में नीचे नहीं लगी है क्योंकि डबल पैन लगा हुआ था। और परफेक्टली जो है हमारी ग्रेवी जो है बन के तैयार हो चुकी है। इसकी एक बोटी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए परफेक्टली डन है ये, और अच्छे से जो है ना मुर्गा अच्छे से गल चुका है। और इसकी आप ग्रेवी देखिए, इसका टेक्सचर देखें, क्या दानेदार खूबसूरत सी इसकी ग्रेवी बन के तैयार हुई है। यहाँ मैंने इसको गार्निश कर दिया है हरे धनिए की पत्तियों के साथ और ये हमारा बेहतरीन सा निज़ामी दम का मुर्ग बन के तैयार है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार और finger licking Kashmiri chicken curry की रेसिपी। बहुत आसान है इसे बनाना, तो देर नहीं करते हैं, झटपट से ये रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। Chicken ले लिया है मैंने यहाँ पे 900 ग्राम्स, बड़े पीसेस में ये कट है chicken. इसमें मैं डाल रही हूँ थ्री फोर टीस्पून के करीब हल्दी पाउडर, साथ में इसमें मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर। तो ये मैंने एक टीस्पून भर के लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। मिर्च जो है आगे भी हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे तो आपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल लीजिए। और वन टीस्पून मैंने इसमें नमक डाला है। और अब इन चीज़ों को हम chicken पे अच्छे से मल देंगे। अच्छे से chicken का हम तीन से चार मिनट मसाज करेंगे ताकि सारे मसाले जो हैं इस पर अच्छे से लग जाएं। और ये थोड़ा सा अब हम मैरिनेट करने रख देंगे आधे घंटे के लिए। हाँ जी, तो आधा घंटा हो गया है, अब chicken को पकाना शुरू कर लेते हैं। तो एक पतीली में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे आधा कप सरसों का तेल। कश्मीरी खाने सरसों के तेल में बहुत मज़ेदार लगते हैं। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसकी जगह नॉर्मल रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। सरसों का तेल है तो इसको हम थोड़ी देर पका लेंगे जब तक ये एक स्मोकिंग पॉइंट पे नहीं आ जाता। और जब इसमें से धुआं निकलने लगेगा तो मैं इस टाइम गैस ऑफ़ कर रही हूँ। इसको दो मिनट के लिए थोड़ा सा इसका टेम्परेचर कम करने देती हूँ। उसके बाद फिर इसमें हम अपना chicken फ्राई करेंगे। तेल का टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो गया है तो मैंने वापस से गैस ऑन कर दी है मीडियम फ्लेम पे और इसके अंदर हम chicken के सारे पीसेस को अच्छे से फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इस स्टेप में कम से कम सात से आठ मिनट लगेंगे chicken को दोनों तरफ से अच्छा सा कलर आने में।
तो chicken देखिए कितना खूबसूरती से फ्राई हो चुका है। इसको निकाल लेते हैं सारे पीसेस को एक प्लेट में और साइड में रख देंगे और इस बचे हुए तेल में हम अपनी ग्रेवी का प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं। तो सेम तेल में मैं डाल रही हूँ इसमें प्याज। तो ये मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज ली थी। वज़न में अगर देखेंगे तो ये ढाई सौ ग्राम के करीब प्याज थी। इसको मैंने ग्रेट कर लिया है ग्रेटर की हेल्प से और इसको हमने लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करेंगे हम प्याज का। और साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है दो टेबलस्पून के करीब देसी घी खुशबू के लिए। ये ऑप्शनल है, अगर आप इसमें नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। तो घी के साथ जो है प्याज को जो है हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन करने तक फ्राई कर लेते हैं। प्याज जो है हल्की सी सुनहरी हो गई है तो इसमें मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया है। नमक हमने chicken में भी डाला था तो इस टाइम थोड़ा कम डालेंगे। और इसमें अब डाल रही हूँ मैं दो टेबलस्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। और लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के बाद हम प्याज के साथ इसको थोड़ा सा भून लेते हैं एक मिनट के लिए। तो प्याज और लहसुन अदरक अच्छे से भुन गया तो इसमें मैंने डाल दिया है टमाटर। तो ये मैंने 200 ग्राम के करीब टमाटर लिए थे, तीन बड़े साइज़ के टमाटर थे ये। इसको मैंने पीस लिया है बारीक, ये इसमें डाल दिया है। अब टमाटरों को भी जो है हम प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे जब तक तेल जो है दोबारा से सरफेस पे नहीं आ जाता। तो टमाटर भी बहुत अच्छे से भुन चुके हैं, तेल भी अलग होना शुरू हो चुका है। अब इसमें डालते हैं थोड़े से सूखे मसाले। तो लाल मिर्च डाल दिए मैंने एक चम्मच, साथ में डाला है इसमें मैंने हल्दी पाउडर आधा चम्मच, धनिया पाउडर डाल दिया है मैंने इसमें दो चम्मच, यानी कि दो टीस्पून, साथ में डाला है ज़ीरा पाउडर एक चम्मच और कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है कलर के लिए एक चम्मच और साथ में डाला है गरम मसाला आधा चम्मच। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन मसालों को जो है अच्छे से भून लेंगे हल्की आंच पे, जब तक इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू नहीं आती, आ जाती और तेल भी जो है ना वो सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता। तो ये देखिए मसाले जो हैं बहुत अच्छे से भुन चुके हैं, तेल सेपरेट होना शुरू हो चुका है, उसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो फ्लेम को ऐसी हल्की रखेंगे और इसमें अब मैं डाल रही हूँ दही। तो ये मैंने तकरीबन दो से तीन टेबलस्पून भर के दही लिया था, इसको अच्छे से फेंट लिया है और हल्की आंच पे रूम टेम्परेचर पे जब दही होगा वो हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। और दही डालते ही हमने फ़ौरन इसको ग्रेवी में मिक्स कर लेना है ताकि दही फटे नहीं बिल्कुल भी। तो देखिए दही जो है टमाटर की ग्रेवी में बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अगर एक दो पॉइंट्स मैं आपको हमेशा दही के बारे में बताती हूँ, अगर आप ध्यान में रखेंगे कि दही रूम टेम्परेचर पे और हल्की आंच पे हम दही मिलाएंगे तो दही कभी नहीं फटेगा। और ये देखिए बहुत अच्छे से मसाला भुन चुका है और तेल भी सरफेस पे आ गया है और खुशबू तो बहुत मज़े की आ रही है। जब आप बनाएंगे ना तब आपको पता चलेगा। अब जबकि सारी चीज़ें बहुत अच्छे से भुन चुकी हैं तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप दूध। दूध भी हमने रूम टेम्परेचर में ही ग्रेवी में डालना होता है। तो जब भी आपने कोई रेसिपी बनानी हो जिसमें दूध और दही डलना है तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले वो चीज़ें आप फ्रिज से बाहर निकाल देंगे। तो जब तक आप रेसिपी के उस पॉइंट तक पहुँचेंगे तब तक वो चीज़ें रूम टेम्परेचर पे आ जाएंगी, अलग से कुछ गर्म करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो दूध अच्छे से मिक्स हो चुका है ग्रेवी के अंदर, तो इसके अंदर हम शामिल कर देंगे जो हमने chicken को फ्राई करके रखा हुआ था। तो अभी तक तो हमने फ्लेम लो कर रखी थी जब हमने दही और दूध डाला था, लेकिन अब फ्लेम को हम कर देंगे मीडियम और मीडियम फ्लेम पे हमने चार से पाँच मिनट chicken को अच्छे से भून लेना है ताकि जो है मसालों के फ्लेवर्स जो है ना chicken में अच्छे से एब्जॉर्ब होना शुरू हो जाएं।
तो पाँच मिनट मैंने chicken को अच्छे से भून लिया है। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पे मैं तकरीबन एक कप के करीब पानी इसमें डाल दूँगी और हल्के आँच से chicken को पानी के साथ मिक्स करने के बाद फ्लेम को कर दूँगी लो और इसको ढक के मैं पकाऊंगी कम से कम पंद्रह मिनट। बीच बीच में मैं चम्मच चलाती रहूँगी ताकि chicken जो है इवनली कुक हो और नीचे से लगे भी नहीं। मैं जो आपके साथ रेसिपीज़ शेयर करती हूँ वो रेसिपीज़ ऐसी होती हैं कि आप एग्जैक्टली वो dawat वगैरह में किसी के आगे सर्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आप घर के लिए बना रहे हैं और आपको अगर उसकी ग्रेवी को थोड़ा पतला रखना है तो आप उस हिसाब से पानी कम बढ़ती कर सकते हैं, क्योंकि कई लोग कमेंट में भी पूछते हैं कि मसाला बहुत थिक था। तो ये जो रेसिपी बनती है वो दावतों के हिसाब से बनती है, जिसमें ज़्यादा पतला आ, मसाला अच्छा नहीं लगता है। तो घर के लिए बना रहे हैं तो पानी आप अपने हिसाब से ग्रेवी उसकी एडजस्ट कर लीजिए। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं chicken को पकते हुए, तो ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, बस थोड़ी सी गार्निशिंग बाकी है। तो chicken के साइज़ पे डिपेंड करता है कि chicken को कुक होने में कितना टाइम लगता है। मैंने पाँच मिनट से पाँच से छः मिनट इसको पहले फ्राई किया था और अब ये पंद्रह से बीस मिनट ये इसे पकते हुए हो गया। तो chicken कम्प्लीटली डन हो चुका है। तो इसके अंदर अब मैं डाल रही हूँ हरा धनिया गार्निश के लिए और साथ में मैं इसमें डालूँगी कसूरी मेथी खुशबू के लिए। तो ये मैंने बस वन टीस्पून इसमें कसूरी मेथी हाथों में क्रश करके डाल दी है। मैं जो कसूरी मेथी डालती हूँ ये मैं पहले से भून के रखती हूँ, तो इससे खुशबू ज़्यादा अच्छी आती है। तो ये हमारा बहुत ही मज़ेदार finger licking Kashmiri chicken curry बन के तैयार हो चुकी है। और आप इसकी ग्रेवी देखिए, मैंने जैसे बताया कि मैं दावतों के हिसाब से बना रही हूँ ये, तो इसमें इसकी ग्रेवी कितनी दानेदार और थिक सी है। तो आप अपनी पसंद के हिसाब से इसकी थिकनेस कम बढ़ती रख सकते हैं।
आया है बहुत ही मज़ेदार का shahi chicken korma, बिल्कुल जो दावतों में और शादियों में बनता है बिल्कुल वैसे ही बनाया। कलर देखें कितना प्यारा आया है। तो चलें सबसे पहले करते हैं chicken को मैरिनेट। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक के जी chicken, इसको अच्छे से वॉश करके ड्रेन कर लिया है। इसके ऊपर डालेंगे हम वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और साथ में जाएगा हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर कलर के लिए। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे वन टेबल स्पून भर के जिंजर गार्लिक लहसुन अदरक का पेस्ट। ये दोनों चीज़ें मिली हुई हैं। और साथ में मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून नमक, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हैं। और बस इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून दही। बस कम चीज़ें जाएंगी इसकी मैरिनेशन के लिए। और बस हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे और हमें chicken को मैरिनेट करना है। मैं यहाँ पे एक घंटे के लिए मैरिनेट कर रही हूँ। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप ज़्यादा देर के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं। तो chicken पे मसाला लग गया है अच्छे से, इसको ढक के रख देते हैं एक घंटे के लिए। साथ में मैंने यहाँ ले लिए हैं पंद्रह से बीस बादाम। इसको गुनगुने पानी में मैंने भिगो दिया है एक घंटे के लिए। जब तक chicken मैरिनेट होगा ये भी भीगते रहेंगे। और फिर इसकी स्किन उतार के इसको, इसका हम बारीक पेस्ट बना लेंगे, थोड़ा सा दूध या पानी डाल के। तो यहाँ पे एक घंटा हो चुका है। तो मैंने यहाँ एक पॉट में ले लिया है एक कप तेल। कोई भी तेल आप यूज़ कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल। साथ में मैंने यहाँ ली है टू फिफ्टी ग्राम्स अनियन, इनको बारीक मैंने स्लाइस कर लिया है। और इसको अब हमें लाइट गोल्डन करना है। प्याज का कलर जो है ना वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कोरमे के कलर के लिए। तो हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको हमें लाइट गोल्डन ब्राउन करना है, डार्क ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है।
तो ये प्याज देखिए अच्छे से लाइट ब्राउन हो चुकी है, इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। हमें प्याज को अभी नहीं ग्राइंड करना है, इसका पेस्ट जो है हम तब बनाएंगे जब हमें इसको कोरमे में डालना होगा। पहले से बना के रख लेंगे तो प्याज हमारी काली हो जाएगी। तो बस इसको निकाल के इसको फैला के मैं रख देंगे और इसको ठंडा होने के लिए एक साइड पे रख देते हैं। अब सेम ऑयल में मैं यहाँ पे थोड़े से होल स्पाइसेस डाल रही हूँ। यहाँ मैंने ली हैं चार लौंग, थोड़ी सी काली मिर्च है, दालचीनी, स्टार अनीस, बादियान का फूल, हरी इलायचियाँ हैं, एक बड़ी इलायची और एक तेज़पात। ये हम इसमें डाल देंगे और इसको हम थर्टी सेकेंड्स के लिए इसको फ्राई करेंगे ताकि इसके फ्लेवर्स अच्छे से निकल आएँ। चलें, बड़ी अच्छी सी खुशबू आ रही है मसालों में से। तो फिर अब हम डाल देंगे इसके अंदर अपना मैरिनेट करा हुआ chicken और इसको हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से हमें फ्राई करना है। इसका सारा पानी एक्सेस हमें इसका ड्राई कर लेना है। वीडियो अगर पसंद आ रही है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलें, ये chicken अच्छे से भुन गया है, चार से पाँच मिनट लगे हैं। अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक कप दही। इस पॉइंट पे हमने गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दी है और दही भी रूम टेम्परेचर पे है। मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि दही का रूम टेम्परेचर पे होना और गैस का स्लो होना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना दही जो है दानेदार हो जाएगा और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। अब इसके अंदर डाल देंगे वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और साथ ही में इसमें डालेंगे one tablespoon desiccated coconut, नारियल का पाउडर जो आता है बुरादा जो पैकेट्स में मिलता है वो इसमें डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें वापस से chicken को भूनना है सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पर। तो इसको ढक देते हैं, इसकी लिड स्प्रे से कवर कर देते हैं और सात से आठ मिनट वेट कर लेते हैं और बीच बीच में चम्मच हम चलाते रहेंगे। तो ये देखिए chicken हमारा अच्छे से भुन रहा है, बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आना शुरू हो चुकी है। Chicken अच्छे से भुन चुका है तो मैंने यहाँ पे प्याज का पेस्ट बना लिया है। देखिए कलर कितना अच्छा आया है इसका, क्योंकि हमने इसको पहले से पीस के नहीं रखा था। ये इसमें हम मिला देंगे और इसको अच्छे से हम दोबारा से chicken में इसको मिक्स करके इसको भूनेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। तो मैंने उसी बोल में पानी ले लिया था जिसमें मैंने प्याज रखी थी। और अब साथ में डाल देंगे बादाम का पेस्ट जो मैंने बना लिया था, थोड़ा सा पानी डाल के, और ये भी हम chicken में अच्छे से मिला के इसको थोड़ा सा भून लेंगे। बहुत ही मज़ेदार बन रहा है हमारा ये shahi chicken korma. साथ में मैंने नमक चखा मुझे कम लगा तो मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून डाल लिया है और साथ में मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून केवड़ा वाटर। केवड़ा वाटर डालना है, एसेंस नहीं डालना, ये दोनों बिल्कुल अलग चीज़ें होती हैं। तो इसको भी हल्के हाथ से अब हम मिला लेंगे क्योंकि chicken हमारा ऑलमोस्ट डन है। ग्रेवी जो है आपको जितनी पतली रखनी है आप रख लीजिए। मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ आधे कप के करीब। थोड़े से बादाम जो मैंने रोक लिए थे तीन चार, उनको भी काट के मैंने इसमें डाल देंगे आ, साथ में कोरमे के, बहुत मज़े के लगते हैं साथ में। तो बस ये हमारा कोरमा ऑलमोस्ट रेडी है। इसके ऊपर मैं डाल दूँगी वन फोर टी स्पून गरम मसाला पाउडर। ज़्यादा बहुत ज़्यादा गरम मसाला नहीं डालेंगे हम। और इसको हल्के हाथ से मिक्स करेंगे और इसको ढक देंगे और तीन से चार मिनट इसको स्लो फ्लेम पे आ, कुक करेंगे ताकि इसका ऑयल जो है सरफेस पे आ जाए। तो ये देखिए हमारा कितना शानदार, कितना खूबसूरत हमारा shahi chicken korma बनके तैयार है। चलिए मैं इसको डिश आउट करती हूँ और फिर मैं आपको इसको दिखाती हूँ।
तो ये देखें हमारा बहुत ही मज़ेदार shahi chicken korma बन के तैयार है, बहुत ही मज़ेदार सा nawabi chicken korma.
आज हमने बनाया है।
सबसे पहले हमें अपने chicken को मैरिनेट करना है, तो उसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं मैरिनेशन के। ये मैंने एक कप दही ले रखा है, लेकिन मैं इसमें सारा दही नहीं डालूंगी, तकरीबन वन फोर्थ कप दही मैं इसमें रोक लूँगी। उसके बाद दही को अच्छे से हम विस्क कर लेंगे, इसको अच्छे से फेंट लेंगे। इसके बाद इसमें हम शामिल करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट, वो भी इसमें मिला के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें मिक्स करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर, या अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हैं। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा डाल लें। नमक जाएगा साथ में और इन सब मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसमें हम शामिल कर देंगे chicken जो मैंने पहले से वॉश करके और ड्रेन कर लिया है चन्नी में डाल के। और इसको हम अच्छे से chicken में मसाला लगाएंगे और इसको तकरीबन हमें कम से कम दो घंटे के लिए, और अगर आपके पास टाइम है तो आप चार घंटे के लिए भी इसको मैरिनेट करने के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। तो इसको हम दो घंटे के लिए छोड़ देते हैं। तो जब तक chicken मैरिनेट हो रहा है, ग्रेवी के इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। ये बचा हुआ दही है, प्याज मैंने तल के रख ली है, धनिया पाउडर है, सूखी मेथी है, गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा लहसुन अदरक, और यहाँ मैंने हरी इलायची और थोड़ी सी जावित्री ले ली है एक फूल के बराबर। साथ ही साथ हमें चाहिए होंगे बादाम, काजू और नारियल का बुरादा। तो सबसे पहले ग्राइंडिंग मिल में हम अपने बादाम, काजू और नारियल का पेस्ट बनाएंगे। तो ये तीनों चीज़ें हम ग्राइंडिंग मिल में डाल देंगे और जो दही हमने रोका था वो भी हम इसमें शामिल कर देंगे और इसका एक बारीक पेस्ट हम इसका बना के तैयार कर लेंगे। ये पेस्ट बिल्कुल बन के रेडी है, बहुत अच्छा सा बारीक पेस्ट बन गया है। इसके बाद हमने जो हरी इलायची और जावित्री ली थी उसको भी क्रश करके इसका एक बारीक पाउडर बना लेंगे, तो वो भी बन के रेडी हो गया है। तो अब एक पॉट लेंगे, उसमें हम आधा कप ऑयल डाल देंगे। ये वही ऑयल है जिसमें मैंने प्याज अपनी तली थी। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी, इससे खुशबू और फ्लेवर में बहुत अच्छा इन्हांसमेंट आएगा। इसके बाद हम इसमें अपना जो chicken हमारा मैरिनेट हमने किया था उसको इसमें फ्राई करेंगे। सारा मसाला जो हमने मैरिनेट में मैरिनेशन में डाला था वो सब इसमें शामिल कर लीजिएगा, कम होगा तो फ्लेवर्स भी कम हो जाएंगे। अब इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है जब तक हमारा chicken का कलर चेंज नहीं हो जाता, इसे हम फ्राई करेंगे बाकी के मसाले डालने से पहले। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं कोई और रेसिपी आपकी फरमाइश पे बनाऊं तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर बनाऊंगी आप लोग के लिए। chicken यहाँ अच्छे से भुन रहा है, देखिए कलर चेंज हो चुका है chicken का अब। तो इसमें हम शामिल कर देंगे धनिया पाउडर और लहसुन अदरक का पेस्ट जो हमने रखा था एक्स्ट्रा वो भी इसमें डाल देंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे और chicken को तब तक भूनेंगे जब तक ऑयल हमारा सरफेस पे नहीं आ जाता।
पाँच मिनट बाद ऑयल हमारा सरफेस पे आ गया है तो इसको कवर करके दस मिनट के लिए और से कुक करेंगे। दस मिनट बाद हमारा chicken अच्छे से भुन रहा है, बहुत अच्छी खुशबू आई है जैसे ही हमने इसकी लिड हटाई है और इसका ऑयल भी सरफेस पे आ गया है। तो जो प्याज हमने तली थी उसको हम हाथ से क्रश करेंगे, पेस्ट नहीं बनाएंगे, वो इसमें डाल देंगे। सारी प्याज इसमें मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा chicken को और भूनेंगे हम ताकि प्याज का फ्लेवर अच्छे से chicken में भी शामिल हो जाए। प्याज को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम पाँच मिनट के लिए फिर से कवर करके कुक करेंगे। और पाँच मिनट बाद देखिए कितनी अच्छी शक्ल हमारे chicken की निकल के आई है, बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आ रही है। तो इसको ऐसे ही भूनेंगे और इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला पाउडर और जो हमने हरी इलायची और जावित्री का जो पाउडर बनाया था वो भी इसमें मिक्स कर देंगे। और सब चीज़ों को अच्छे से chicken में मिला के इसको थोड़ा सा और भूनेंगे। मसाला हमारा अच्छे से भुन रहा है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब इस पॉइंट पे जो हमने अपना पेस्ट बनाया था काजू बादाम और नारियल का, वो भी हम इसमें शामिल कर देंगे। एक स्पून की हेल्प से हम सारा पेस्ट इसमें शामिल करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके chicken के साथ इसे फिर से भूनेंगे। मसालों की जितनी अच्छी भुनाई होगी उतनी ही अच्छे फ्लेवर्स निकल के आते हैं। तो ये बहुत ही मज़ेदार हमारा nawabi chicken तैयार हो रहा है। इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी, तो पानी मैंने नॉर्मली डाला है, ग्राइंडिंग मिल में जो पेस्ट था उसी में थोड़ा सा पानी मिला के इसमें शामिल कर दिया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमारा chicken ऑलमोस्ट पूरा रेडी है। तो इसमें हमने जो कसूरी मेथी ली थी उसको अपने हाथों के बीच में लेके अच्छे से मसल के इसमें डाल देंगे ताकि इसका भी फ्लेवर बहुत अच्छे से निकल के आए। और इसको भी हम हल्के हाथ से chicken में मिलाएंगे क्योंकि chicken हमारा अब ऑलमोस्ट डन है। तो हम इसको हल्के हाथ से इसमें मिलाएंगे। नमक मैंने चखा था यहाँ पे तो मुझे कुछ कम लगा तो मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया है। आप भी अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हैं। इसको भी अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। ग्रेवी हमारी बिल्कुल ठीक है हमारे हिसाब से। अगर आपको पतली चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी और शामिल कर लीजिए और इसको पाँच मिनट के लिए हम और दम पे पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, हमारा chicken बिल्कुल तैयार है। हमने इस पॉइंट पे गैस ऑफ कर दी है। यहाँ मैंने एक एल्यूमिनियम की छोटी सी कटोरी बनाई है, उस पर कोयला जला के रखा है और थोड़ा सा ऑयल डालते ही इसका हम लिड बंद कर देंगे। इसे कोयले की धुनी देते हैं इस तरह से और इसको हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसको डिश आउट करके आपको दिखाते हैं।
तो ये लें, हमारा बहुत ही मज़ेदार nawabi chicken korma बनके बनाया है chicken roganjosh.
आप सबके लिए तैयार है।
ये इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं हम पहले। तो यहाँ मैंने एक के जी chicken ले रखा है, साथ में लिया है मैंने सरसों का तेल। आप नॉर्मल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, मगर सरसों के तेल में बहुत मज़े का बनता है। दही ले रखा है, रूम टेम्परेचर पे है। ये साबुत कश्मीरी लाल मिर्च है, इसको मैंने 15 से 20 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो दिया था ताकि सॉफ्ट हो जाए। हमें इसका एक पेस्ट बनाना है। साथ में मैंने लिया है जिंजर पाउडर, सोट बोलते हैं उसको, लहसुन का पेस्ट है ये, हरी इलायची ली है, साथ में लिया है नमक आपके टेस्ट के हिसाब से, और ये सौंफ का पाउडर है, इसको मैंने ड्राई रोस्ट करके इसका एक बारीक पाउडर बना लिया था। साथ में जाएगी चुटकी भर हींग, और मैंने दो मीडियम प्याज को बारीक स्लाइस कर लिया है। अब एक पॉट में हम अपना ऑयल डाल देंगे। सरसों का तेल है तो इसको हमें पहले बॉइलिंग पॉइंट तक इसे गर्म करना है। तो जब इसमें से धुआं निकलने लगे तो हम गैस को स्लो कर देंगे और उसके बाद हम इसमें अपनी प्याज डाल देंगे। तो ये प्याज डाल दी मैंने। हमें प्याज को लाइट गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत डार्क ब्राउन नहीं करना है। तो लो फ्लेम पे ही हमें इसको थोड़ा सॉफ्ट होने देंगे हम। उसके बाद इसकी फ्लेम हम मीडियम पे करेंगे ताकि ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए। ध्यान रहे प्याज तेज़ लाल नहीं होनी चाहिए। जो ऑथेंटिक रेसिपी होती है रोगन जोश की, वो मटन में बनाई जाती है और उसमें जो है आ, सरसों का ही तेल यूज़ होता है। तो इसलिए मैंने chicken में भी सरसों का ही तेल यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो नॉर्मल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल से इसका टेस्ट वाकई बहुत डिफरेंट हो जाएगा और ये नॉर्मल कोरमे जैसी रेसिपी नहीं लगेगी आपको, डिश नहीं लगेगी और डिफरेंट टेस्ट देगी ये आपको। तो आप सरसों के तेल में ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। तो जब तक प्याज लाल हो रही है हम अपनी मिर्च का पेस्ट बना लेते हैं। तो एक ब्लेंडर में मैंने मिर्च उस पानी के साथ ही डाल दी है जिसमें मैंने इसको भिगोया था। साथ में इसमें मैं दही भी डाल दूँगी, दही के साथ हम मिर्च को पीसेंगे। और इसमें साथ में मैं डाल दूँगी हरी इलायची। इस सब का हमें एक बारीक पेस्ट बनाना है। तो हरी इलायची भी मैंने डाल दी है, इसको अब हम एक बारीक पेस्ट बना लेंगे इसका। तो ये पेस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसको साइड में रख देते हैं और अपनी प्याज भी देख लेते हैं। प्याज बिल्कुल ठीक से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे लहसुन। लहसुन की पेस्ट को भी हल्का सा भून लेंगे पहले हम, इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे chicken जो हमने वॉश करके रखा था, और इसको हमें फ्राई करना है chicken को जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम हाई पे कर लिया है। पानी हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। एंड में डालेंगे हम पानी जब हमें इसकी ग्रेवी को थिन करना होगा। तो हमें अच्छे से chicken को भूनना है, फ्राई करना है इसके अंदर। हल्का सा chicken पे गोल्डन कलर आ जाएगा फ्राई होते होते।
बहुत अच्छे से हमें chicken को भूनना है क्योंकि सरसों के तेल में एक अलग फ्लेवर होता है, एक उसका अलग टेस्ट होता है, तो उसे अच्छे से भूनेंगे हम। तो हमारे chicken का कलर देखिए चेंज हो गया है। इसको तकरीबन सात से आठ मिनट लगे हैं chicken को भूनने में। तो ये chicken हमारा अच्छे से भुन गया है, कलर चेंज हो गया है इसका, फ्राई हो गया है ये। अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी हींग, थोड़ा सा ऑयल साइड में करके उसमें हींग डाल दूँगी ताकि वो भुन जाए। साथ में डाल देंगे सौंफ का पाउडर और साथ में ये सोट का पाउडर भी डाल देंगे। ये ड्राई जिंजर पाउडर होता है। और साथ में इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक मैंने यहाँ वन टीस्पून डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या बढ़ती डाल सकते हैं। मैं एंड में दोबारा से चेक करूँगी और कम लगेगा तो मैं डाल दूँगी। सारे मसालों को अच्छे से हम भून लेंगे। याद रहे पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। पानी डालने से chicken में एक स्मेल सी आ जाती है जो कि अच्छी नहीं लगती है खाते टाइम। तो chicken का जो अपना पानी होता है उसी को ही ड्राई कर लेना है हमें। फ्लेम अभी भी यहाँ पे मीडियम पे ही है। अच्छे से हम chicken भूनेंगे। सौंफ की बहुत अच्छी स्मेल आ रही है भुनने के ऊपर। इसको हमें तकरीबन पाँच मिनट तक ऐसी मीडियम हाई पे ही इसे भूनते रहना है। इसको हम कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए रख देंगे। एक बार और चलाते हैं बीच में तीन से चार मिनट के बाद मैंने एक बार chicken को चला दिया है ताकि chicken लगे भी नहीं, क्योंकि इसमें पानी अब कम होना शुरू हो गया है, लेकिन हमने अभी भी डाला नहीं है। वापस से इसको स्लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए फिर रख देंगे। पाँच मिनट बाद हमारा chicken काफ़ी अच्छे से ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा गल चुका है। ऑयल भी बिल्कुल अच्छे से सेपरेट हो गया है। अब chicken का कोई पानी भी नहीं बचा है। अब जो हमने पेस्ट बनाया था, इस पॉइंट पे हम वो पेस्ट इसमें शामिल कर देंगे। इस पेस्ट को पीसने में हमने बिल्कुल पानी नहीं डाला था, जो मिर्च का पानी था जिसमें मिर्च भिगोई थी वो था और दही है। तो अब हमें वापस से chicken जो है इस पेस्ट में अच्छे से हमें भूनना है। ये पेस्ट भी भूनना है, दही भी साथ में भुन जाएगा। अच्छे से पीसेस को कोट करेंगे इस पेस्ट में। और ये मैंने ढक दिया था पाँच मिनट के लिए। और देखिए ऑयल भी इसका अब सरफेस पे आना शुरू हो गया है, chicken भी अच्छे से भुन रहा है और बहुत ही अच्छी खुशबू आई है जब हमने ये लिड हटाई इसकी। तो आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपने ये बनाई तो ये आपको कैसी लगी। नमक मैंने चखा थोड़ा कम लगा तो मैंने हाफ़ टी स्पून इसमें और शामिल कर दिया है। अच्छे से मैंने इसमें मिक्स कर दिया है नमक। अब जिस जार में हमने अपना ये पेस्ट पीसा था उसमें थोड़ा मसाला लगा हुआ है और इस पॉइंट पे हमें अपनी ग्रेवी भी थोड़ी थिन करनी है, तो उसमें मैंने तकरीबन आधा कप पानी डाल के और वो पानी मैं अब इसमें शामिल कर दूँगी। आप अपनी पसंद के हिसाब से ग्रेवी को जितना थिन रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप पानी डाल लीजिए इसमें। अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे अब।
मेरे यहाँ थोड़ा भुना हुआ सालन अच्छा लगता है सबको, तो मैं बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी। आप अपनी पसंद से इसको पतला जितना चाहें आप रख सकते हैं, मगर ये भुना वही अच्छा होता है। रोगन जोश में शोरबा ज़्यादा नहीं होता है। तो ये मैंने ढक दिया था फिर से पाँच मिनट के लिए। देखिए कितना अच्छे से हमारा chicken लग रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही अच्छा इसमें खुशबू आ रही है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसके ऊपर अब डाल देंगे हम हरा धनिया, ये भी इसे मिक्स कर देंगे और इसको हम दोबारा से ढक के पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे दम पे रखेंगे इसको और उसके बाद हम इसे डिश आउट करेंगे। ये पराठों के साथ और नान के साथ तो बहुत मज़े का लगता है, तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो इसको अब मैं ढक दूंगी पाँच मिनट के लिए दम के दम पे रख के इसको स्लो फ्लेम पे। उसके बाद इसको डिश आउट करते हैं। ये लीजिए हमारा बहुत ही मज़ेदार chicken roganjosh बन के तैयार है।